जूट नहीं बोलेंगे, सच बोलेंगे, इतना अच्छा पैसा मिलता है जो कभी मैं फिजिकल क्लासे में पढ़ाया करते था, डेड लाग रुपया महीने का मिलता था, उससे भी कहीं गुना जादा मिलता है, तुमारे लिए ड्रीम जोब क्या है? अच्छा मेरे लिए ड्रीम करना बड़ा अच्छा लगता है, मुझे लोगों को इंस्पायर करना बड़ा अच्छा लगता है, मुझे कैमरे से बात करना बड़ा अच्छा लगता है, आप बिलीव करोगे, साहब मुझे पता ही नहीं मैं किस से बात कर रहा हूँ, एक चार दिवारी ये कमरा मेरे सामने समझ ही है, आपको क्या करना अच्छा लगता है, वक्त है आपके पास, लोगडाउन है सहाब, कुरोना ने सारी दुनिया बंद कर दी है, 14 दिन का समय दी है आपको, इस 14 दिन के अंदर आप उधार कर लो अपना, जो बचपन में नहीं सोच सके, वो आप सोच लोगों कि दुनिया बंद है सहाब, रुख जाए, थांबा करिए, जिन्दिकी को फिर से शुरुबात करिए, अपने आप से पूछे कि आप किस चीज से प्यार करते हैं, आपको क्या काम करना अच्छा लगता है, पहली चीज वो dream job हो सकती है, आपकी, दूसरा, you are good at it, dream job क्या होती है, या तो आप जिस्से प्यार करते हो, या फिर रहो सकता है, कोई आपके पास skill हो, जोची job करना चाते हो, अच्छा मैं किस चीज में अच्छा हूं, मैं बोलने में अच्छा हूं, तीसरा point क्या है तीसरा point है एक ऐसी dream job होती है जिसमें आपको बहुत अच्छा पैसा मिल सकता है साहब या ये या ये या ये ठीक है तो वो आपकी dream job हो सकती है लेकिन अगर तीनों ही चीज़े हो तो साहब माशाला ऐसा combination आपको मिलेगा ही नहीं जैसे मैं आपको बता दूँ कि मेरे लिए ये तीनों चीज़ें एक ही चीज एक ही सेक्टर में आती है आज एटू motivation मुझे लोगों को motivate करना बड़ा अच्छा लगता है मैं इस काम में बहुत अच्छा हूँ और मुझे बहुत अच्छा पैसा मिलता है इसका मतलब मैं सही direction मे जा रहा हूं साहब मुझे यही करना था जिन्दगी में समझे और लेकिन अगर आप इन में से कोई भी एक चीज आपके पास है या आप इन में से परक सकते हो कि आप जिन्दगी में क्या करना चाहते है वो आपके लिए dream job का रस्ता खोल सकती है लेकिन अगर तीनों हो गए समझे कि मैं मैं कितना भागेशाली हूं मुझे motivate करना बहुत अच्छा लगता है मुझे लोगों से बात करना बहुत अच्छा लगता है आज मैं वही काम कर रहा हूं समझ मारा है मुझे अच्छा भी लगता है मुझे आता भी ऐसा नहीं है कि मैं इसके लिए बहुत से छे साल ओनलाइन में हो गए हैं साहब बात करते हुए कैमरे में कैसे बात करनी है, लोगों से कैसे बात करनी है, लोग आपको कब सुनेंगे, लोग आपकी बातों को कब तवज्जो देंगे, साहब ये काम आता है मुझे अच्छा भी लगता है आता भी है और साथ इसके पैसे भी मिलते हैं साहब जूट नहीं बोलेंगे सच बोलेंगे इतना अच्छा पैसा मिलता है जो कभी मैं फिजिकल क्लासे में पढ़ाय करते था उससे भी कही गुना जादा मिलता है अब आप सोचिए कि हम कितने भागे शाली है और अगर आप अब देखिए इससे ना इससे वो एक गुनी लेना है कि मुझे इस बंदे से चेड़ हो रही है कितना भागे शाली है नहीं साहब, रिस्पेक्ट करिए साहब रिस्पेक्ट करिए और मैं आप से कहूँगा प्यार से अगर रिस्पेक्ट करेंगे और यही चीज आप भी चाहेंगे तो यह चीज आपको भी मिलेगी आप सोचिए, आप सोचिए कि आपको क्या करना अच्छा लगता है और क्या आप उसमें अच्छे हैं और क्या उसमें पैसे भी अच्छे मिलते हैं और अगर तीनों चीजे हैं सहाप आप जिन्दिगी में कभी परिशान नहीं होंगे ये मैं आपको गैरेंटी दे सकता हूँ तो सबसे पहले तो अपनी ड्रीम जोग ढूंडिए अब करना क्या चाहते हैं